नमस्कार, खबर समय जगत में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से।
भोपाल, मध्य प्रदेश में भाजपा वाली शिवराज सिंह सरकार के अठारह सालों में अर्थव्यवस्था खस्ता हाल हुई है। चालीस लाख युवा बेरोजगार हैं, महंगाई से है बुरा हाल और कर्जा बढ़ गया है अपरंपार है। यह कहना है कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत का। उन्होंने कहा कि सबसे पहले आपको कर्जे की बात बता देते हैं। आज की तारीख में राज्य सरकार के ऊपर करीब चार लाख करोड़ का कर्जा है। करीब बीस हजार करोड़ से ज्यादा तो ब्याज चुकाती है शिवराज जी की सरकार। उन्होंने कहा कि मोटे तौर पर इस समय मध्य प्रदेश के प्रति व्यक्ति पर चालीस हजार से ज्यादा का कर्जा है। एक लाख करोड़ का कर्जा तो पिछले दो सालों में ले लिया गया, जिसके चलते पांच साल में कर्जा भी आपके ऊपर दो गुना हो गया। कर्ज बढ़ता गया और आमदनी जस की तस। अरे कर्ज लिया था तो निवेश करते, रोजगार बनाते, पर आमदनी बढ़ाने के लिए कोई कदम नहीं उठाया, जिसके चलते सरकार का घाटा, मतलब आमदनी और खर्चे के बीच का जो अंतर होता है, वो तीन साल में तीन गुना बढ़कर चौवन हजार करोड़ रुपए पहुंच गया है।
जी, आप सब लोगों को मेरा सादर प्रणाम। और मां दुर्गा का नवरात्र का पर्व है तो मध्य प्रदेश के भविष्य की उज्जवल कामना करते हैं और साथ ही ये आशा करते हैं कि आने वाला कल आज से बेहतर होगा। और जैसा कि रागिनी जी ने कहा, मैं मुख्य तौर पर अर्थव्यवस्था पर केंद्रित रखूंगी अपना वक्तव्य और उसके बाद आपके सवाल लूंगी। मुझे लगता है रागिनी जी ने बहुत अच्छी एक एलिटरेशन ऑलरेडी कर दिया है, लेकिन अठारह साल की शिवराज सिंह चौहान जी की सरकार में अर्थव्यवस्था का बदहाल होना, चालीस लाख से ज्यादा युवाओं का बेरोजगार होना, महंगाई से बुरा हाल होना और उस सब पर सबसे बुरा है कर्ज का लगातार बढ़ जाना। तो बात हम शुरू करते हैं। मैं अपने पीछे बैठे साथियों से विनम्र निवेदन करूंगी कि अगर आप अपनी वाणी को थोड़ा सा विराम दें तो मेरी वाणी थोड़ी प्रखर हो जाएगी। हाथ जोड़कर करबद्ध निवेदन करती हूं, आप लोग थोड़ी देर के लिए अपनी वाणी को विराम दे दीजिए। धन्यवाद। सबसे पहले कर्जे की बात करते हैं और थोड़ा सा उल्लेख रागिनी जी ने किया उसका। आज मध्य प्रदेश में चार लाख करोड़ से ज्यादा का कर्ज है और बीस हजार करोड़ रुपए तो राज्य सरकार इस पर ब्याज दे रही है। और कर्ज की यह स्थिति है कि आज भी इस समय अगर एक नवजात शिशु पैदा हो रहा है तो उसके सर पर चालीस हजार रुपए का कर्ज है और यह कर्ज लगातार बढ़ता गया और पिछले दो सालों में करीब एक लाख करोड़ रुपए का कर्ज लिया गया। तो सबसे पहला कर्ज के बोझ के तले मध्य प्रदेश की जनता को दबाने का काम शिवराज सिंह चौहान जी की सरकार ने किया। लेकिन उसी से एक बात उजागर होती है, सरकार कर्जे क्यों लेती है? सरकार कर्जे लेती है कल कारखाने बनाने के लिए, निवेश करने के लिए, <clears throat> नौकरियों का सृजन करने के लिए। यहां पर कर्जे लिए गए एक के बाद एक घोटाले और भ्रष्टाचार करने के लिए, क्योंकि असलियत यह है कि कर्ज बढ़ता गया, निवेश हुआ नहीं, रोजगार बना नहीं और आमदनी लगातार औसत व्यक्ति की भी और सरकार की भी घटती रही। और ये मेरा दूसरा पॉइंट है यहां पर कि आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया के चलते आपने अपनी आमदनी नहीं बढ़ाई, क्योंकि आपने कल कारखाने नहीं लगाए, कोई इंडस्ट्री नहीं लगाई, कोई बड़े उद्योग घरानों को यहां पे इन्वेस्ट नहीं कराया, जिसके चलते आपकी आमदनी जस की तस रही, आपने खर्चा बढ़ाया और जो उनका अंतर होता है, जो वित्तीय घाटा होता है, वो तिगुना हो गया महज तीन साल में। अठारह हजार करोड़ रुपए होता था वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस में, आज की तारीख में वो चौवन हजार करोड़ रुपए क्रॉस कर गया। तो कर्ज भी बढ़ाया और घाटा भी बढ़ाया, क्योंकि आमदनी आपकी जस की तस रही, आपने उसके बारे में कुछ नहीं किया। सो कर्ज में डूबी हुई सरकार, जैसा कि मैंने आपसे कहा, भ्रष्टाचार बेलगाम है और ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है। हमारे पास तो एक लिस्ट है करीब दो सौ तिरपन घोटालों की, चाहे वो शिक्षा हो, चाहे वो खनन हो, चाहे वो नौकरी हो, चाहे वो पटवारी हो, ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जिसमें घोटाले नहीं हुए। लेकिन इस सब का डायरेक्ट असर मध्य प्रदेश के युवा पर कैसे पड़ता है? दो करोड़ युवा और उनके भविष्य पर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह, एक बहुत बड़ा अंधकार छाया हुआ है। ये मेरे आंकड़े नहीं है, ये यहीं की सरकार के आंकड़े हैं। उनतालीस लाख युवाओं ने एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्टर किया हुआ था और महज इक्कीस, सिर्फ और सिर्फ इक्कीस लोगों को नौकरी मिली। मतलब विडंबना यह है कि एक व्यक्ति को नौकरी देने के लिए शिवराज सिंह की सरकार ने अस्सी लाख रुपए खर्चा किए, जो शायद वो जीवन पर्यंत कमा भी नहीं पाएंगे अगर ढंग से कमाई करेंगे विशुद्ध रूप से। इक्कीस लोगों को रोजगार मिला, रजिस्टर्ड करीब चालीस लाख लोग थे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज पर।
नौकरी ना मिलने का क्या कारण है? सबसे बड़ा कारण है कि सरकार के पद रिक्त पड़े हुए हैं, उनकी भर्ती नहीं की जा रही है। भर्ती क्यों नहीं की जा रही है, इसका जवाब शिवराज सिंह के अठारह साल ही दे सकते हैं। हमारी समझ से बाहर है कि जब बेरोजगारी मुंह बाए खड़ी है तो पदों को रिक्त क्यों रखा जा रहा है। दूसरा कारण है, अठारह साल में जबानी जमा खर्च खूब हुआ, खूब डबल इंजन सरकार का पिछले साढ़े नौ दस सालों में खूब डींग हाकी गई, लेकिन असलियत यह है कि यहां पर एक भी बड़ा निवेश नहीं हुआ। मध्य प्रदेश में एक भी बड़ा उद्योग घराना नहीं आया है, एक बड़ा मल्टीनेशनल नहीं आया है। निवेश जब नहीं होता है तो नौकरी बनेगी कहां से? सीधा रिलेशन निवेश और नौकरी का होता है। तो प्राइवेट सेक्टर से आप अपनी खूब पीठ थपथपा लीजिए, लेकिन वो मध्य प्रदेश में रोजगार नहीं ला रहा है, वो मध्य प्रदेश में निवेश नहीं ला रहा है, वो एक कौड़ी मध्य प्रदेश में नहीं लगा रहा है। और जिसके चलते यह स्थिति भयावह है कि बेरोजगारी तो है ही, लेकिन सबसे ज्यादा बेरोजगारी ग्रेजुएट्स में है, पढ़े लिखे लोगों में। जो पांचवी पास है वो तो बेचारा फिर भी मेहनत मजदूरी करके <coughs> किसी तरह से अपना घर चला लेगा, लेकिन जो ग्रेजुएट है, जो एक तरह की नौकरी कर सकता है, उसमें सबसे ज्यादा बेरोजगारी है और उनमें बेरोजगारी का दर करीब करीब बारह प्रतिशत है। तो एक तरफ निवेश नहीं हो रहा है, कर्ज बढ़ रहा है, औसत आय मध्य प्रदेश की भारत की औसत आय से बहुत कम है। भारत की औसत आय करीब डेढ़ लाख रुपए है, मध्य प्रदेश की मुश्किल से एक लाख रुपए है। औसत आय कम है, कर्ज से डूब रहे हैं लोग, बेरोजगारी से त्रस्त है और महंगाई की ऐसी मार है जिससे कि मध्य प्रदेश जूझ रहा है। और आज सरकार ने ऐसा कोई काम नहीं किया है जिससे महंगाई की मार कम हो सके। हमारी सरकारें कर्नाटका में भी है, हमारी सरकारें राजस्थान में भी है, और अभी मैं उसके बारे में दो मिनट में बात करूंगी। उन्होंने महंगाई से राहत दिलाने के लिए बहुत काम किया है। एक कारण इन सब चीजों का नतीजा मान लीजिए या इन सब चीजों का कारण मान लीजिए, वो है शिक्षा की अवमानना। मध्य प्रदेश में जब मैं आंकड़े देख रही थी कल, तो मैं चौंक गई कि एक तिहाई, मात्र एक तिहाई महिलाएं मध्य प्रदेश में दस साल तक स्कूल गई हैं, उसके बाद स्कूल ही नहीं गई हैं। एक तिहाई मतलब आधी आबादी भी पढ़ नहीं रही है यहां पर। और इसीलिए जो कांग्रेस ने वादा किया है कि हम निःशुल्क शिक्षा की बात कर रहे हैं और हम ये कह रहे हैं कि एक से आठवीं तक हम बच्चों को पांच सौ रुपए प्रति माह देंगे, नवीं और दसवीं के बच्चों को एक हजार रुपए प्रति माह देंगे और ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों को पंद्रह सौ रुपए प्रति माह देंगे। उसका कारण यह है कि आप इंसेंटिवाइज करिए, आप उनको किसी न किसी तरह से कक्षा में रोके रहिए, उनको पढ़ने लिखने का अवसर दीजिए, क्योंकि शिक्षा के तौर पर मध्य प्रदेश भारत में एवरेज औसतन नीति आयोग के इंडेक्स में भी नीचे है। और इन सब के चलते चाहे वो नीति आयोग का हेल्थ इंडेक्स हो, चाहे फिर स्कूल एजुकेशनल क्वालिटी हो, चाहे सोशल डेवलपमेंट मानक हो, मध्य प्रदेश देश के औसतन इन सब मानकों से नीचे है और अपने आसपास के राज्यों से तो बहुत ही नीचे है। तो जैसा कि मैंने कहा, कांग्रेस की सरकार बनेगी। हमने किसानों से वादा किया है गेहूं और धान के ज्यादा कीमतों पर खरीद का। हमने युवाओं से बात वादा किया है कि एक कैलेंडर के तहत हम जॉब्स कैलेंडर बनाएंगे, जो रिक्त पद है वो भरे जाएंगे। हमने विद्यार्थियों से वादा किया है कि किसी ना किसी तरह से, चाहे उनको इंसेंटिवाइज ही करना पड़े, वो करके उनको रोके रहेंगे क्लास। अठारह साल के शिवराज जी के जंगल राज में सबसे बुरी स्थिति मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था की, और बदहाली का ये आलम है कि कर्जे के बोझ के तले लोग डूब चुके हैं। चार लाख करोड़ से ज्यादा का कर्जा है। अगर आज भी एक नवजात शिशु इस राज्य में पैदा हो रहा है तो उसके सिर के ऊपर चालीस हजार रुपए का कर्ज है। कर्ज से जूझते लोग बेरोजगारी से जूझ रहे हैं, और बेरोजगारी का ये आलम है कि दो करोड़ युवाओं के भविष्य पर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज पर रजिस्टर होते हैं चालीस लाख लोग, नौकरी मिलती है मात्र इक्कीस लोगों को। ऐसा क्यों है? क्योंकि करीब करीब दो लाख सरकारी पद रिक्त पड़े हुए हैं और प्राइवेट सेक्टर जो निजी क्षेत्र है उसका एक भी बड़ा निवेश मध्य प्रदेश में नहीं आ रहा है। तो मामा जी ने जबानी जमा खर्च तो खूब किया, लेकिन एक बड़ा औद्योगिक घराना, एक बड़ा औद्योगिकरण की नीति यहां नहीं ला सके और यहां पर इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ, जिसके चलते नौकरियां नहीं बनी। तीसरी बात आप करिए तो घटती हुई आय की है। मध्य प्रदेश की औसतन आय देश की औसतन आय से बहुत कम है, क्योंकि यहां पर बेरोजगार नहीं है, यहां पर यहां पर बेरोजगारी है, यहां पर निवेश नहीं है, तो लोगों की आय घट रही है। और इन सब का कारण कहीं पर शिक्षा की अवमानना है। अगर शिक्षा के क्षेत्र में देखिए तो एक तिहाई महिलाएं सिर्फ और सिर्फ दस साल तक स्कूल में जाकर पढ़ी हैं। इसीलिए जो कांग्रेस की सरकार बनेगी और जो हमने वादा किया है निःशुल्क शिक्षा का, या एक से आठवीं तक पांच सौ रुपए महीना देने का, नौ से दस में एक हजार रुपए महीना देने का और ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्रों को पंद्रह सौ रुपए महीना देने का, वो शिक्षा के क्षेत्र में एक बड़ी क्रांति लाएगा। पच्चीस लाख का बीमा जो है वो लोगों के लिए राहत लाएगा। महंगाई से जो हम पांच सौ रुपए के सिलेंडर की बात कर रहे हैं या महिलाओं के खाते में पंद्रह सौ रुपए देने की बात कर रहे हैं, ये उनके हाथ में कुछ पैसा देंगी जो वो शिक्षा, स्वास्थ्य, अपने परिवार पर खर्चा कर सकेंगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले वक्त में कल जो है वो आज से बेहतर होगा, क्योंकि अर्थव्यवस्था की बदहाली को हम समझते हैं, कर्ज को हम निवेश में बदलेंगे और ये सुनिश्चित करेंगे कि मध्य प्रदेश में रोजगार का सृजन हो और यहां पर दो करोड़ लोगों के भविष्य पर प्रश्न चिन्ह ना लगे। धन्यवाद।
खबर Samay Jagat के लिए संवाददाता आदित्य सराठे की report।
For latest news, subscribe to our channel and press the bell icon.